अगर शाइस्ता परवीन का कोई आपराधिक रिकॉर्ड है और पुलिस अपना काम कर रही है तो उसका जो है शासन प्रशासन से कोई लेना देना नहीं है। दूसरी बात यह है कि अगर आप सिर्फ और सिर्फ शाइस्ता परवीन को इस वजह से टारगेट कर रहे हैं कि वो मुस्लिम है और उस पर पचास हज़ार का इनाम रख दे या अतीक अहमद की पत्नी पर जो है पचास हज़ार का इनाम रख दे, तो मैं आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश की विधानसभा में ही कई लोग ऐसे हैं जिन पर कई मुकदमे हैं और, और उनकी पत्नियों पर भी फिर तो इस हिसाब से जो है इनाम रखने चाहिए। और मैं आपके चैनल के माध्यम से एक बात और बोल देना चाहता हूँ कि किसी भी प्रकार से किसी भी महिला को बिना सबूत के इस प्रकार अगर आप बदनाम करते हो और अगर आपके पास में सबूत है तो डेफिनेटली आप करिए, परंतु शाइस्ता परवीन को सिर्फ इस वजह से क्योंकि वो मुस्लिम है और अतीक अहमद की पत्नी है, इस वजह से आप टारगेट करके अपने आपको संतुष्ट करना चाहते हैं तो वो संवैधानिक और कानूनी रूप से गलत है। अगर कोई हत्यारों का समर्थन कर रहा है तो कहीं ना कहीं उनकी मानसिकता जो है वो संविधान विरोधी और कानून विरोधी मानसिकता है। और अगर वो कह रहे हैं कि दूत है तो फिर तो कोर्ट को बंद कर दीजिए, आप वकालत के पेशे को बंद कर दीजिए और जितने दूत हैं उन्हीं से ही काम कराइए। तो क्यों उत्तर प्रदेश की जो सरकार है या जो ये लोग उनका समर्थन कर रहे हैं वो भारत के अंदर पुलिस स्टेशन, कोर्ट, न्यायालय, इन सब की क्या जरूरत है? उन्हीं दूतों के हिसाब से आप न्याय कर लीजिए। मैं तो उस दिन खुश होऊंगा जिस दिन हाथरस के अंदर मनीषा बेटी के जो हत्या हुई थी उसके हत्यारों के साथ आप कुछ काम करें। मैं उस दिन खुश होऊंगा जिस दिन आप नासिर और जुनैद के हत्यारों के साथ इस प्रकार का बर्ताव करें। और मैं तो उस दिन खुश होऊंगा जो जो आप अनुसूचित जाति के महिलाओं के जो बलात्कारी हैं उन्हें खुलेआम महिमा मंडित करते हैं। मैं तो उस दिन खुश होऊंगा जिस दिन फूलन देवी के हत्यारों के साथ ये काम होगा। अगर अदरवाइज आप अगर किसी जाति या विशेष धर्म को देख के अगर किसी को मार रहे हैं तो मैं ऐसी हत्या का विरोध करता हूँ। पता नहीं कौन किसको मिट्टी में मिला रहा है, परंतु ये बात मैं आपको बता दूं कि संवैधानिक पद पर बैठे हुए अगर आप चाहते हो कि आप मिट्टी में मिलाएंगे तो फिर वही बात कि हाथरस की बिटिया के लखीमपुर खीरी के अंदर जो महिलाओं की हत्या हुई बलात्कार करके उनका, और जो फूलन देवी के हत्यारे हैं उनको जो अगर आप आ, मिट्टी में मिलाओगे तो हो सकता है हमारा भी विश्वास आप पे पड़े। मगर आप जाति और धर्म को देख के अगर ये इस प्रकार का कोई प्रपंच और परिकल्पना रच रहे हो तो वो सरासर गलत है। ये जो टैबलेट वाले जो कहावत है, ये वही लोग हैं जो पहले ये बोलते थे कि सबके हाथ में इन्होंने लैपटॉप दे दिए थे कि वो लैपटॉप कहाँ गए वो इन्हें नहीं पता। अब जो ये टैबलेट दे दिया ये कहाँ गए हैं ये नहीं पता। अब ये कह रहे हैं कि तमंचा लेके नहीं चल रहे थे, तो हमें तो शायद ये बात नहीं पता कि कितने बेचारे उत्तर प्रदेश के लोग तमंचा लेके चलते थे। तो इससे तो इस बयान से तो पूरे उत्तर प्रदेश के जो पढ़ने लिखने वाले बच्चे हैं उन सभी का जो अपमान है वो माननीय मुख्यमंत्री जी ने किया है। देखिए, उन्हें शायद वो इतिहास नहीं पता कि उत्तर प्रदेश के अंदर अगर सबसे पहले लड़कियाँ सुरक्षित घर से निकली थी तो वो बहुजन समाज पार्टी के शासनकाल में निकली थी। और अगर आप ये कहते हो कि लड़कियाँ सुरक्षित है तो आपको फैक्ट चेक करने की ज़रूरत है कि हाथरस में जो एक शेड्यूल कास्ट महिला का बलात्कार हुआ और आपके शासन प्रशासन ने उन्हें रात को जलाया, वो सभी आपकी कलई और पोल खोलती है। तो किस, कि किस प्रकार उत्तर प्रदेश के अंदर जो महिला है वो सुरक्षित है।
कह रहे ना दंगा होता ना कर्फ्यू लगता है अब यूपी में।
यूपी के अंदर हर कोने पे, हर जगह पर जो पुलिस है वो पुलिस इतनी वो हो चुकी है कि दंगा और कर्फ्यू की तो बात बहुत दूर की है। वो बेचारे जो बेगुनाह लोग हैं उन्हें भी पकड़ के जो है वो जेल में डालने डालने का काम कर सकती है इसी वजह से। और अगर आप ये सोचते हो दंगा और कर्फ्यू नहीं हो रहा तो आप ही करवाने वाले हो और आप ही सुधारने वाले हो। देखिए, चाहे नारे जय श्री राम के हो या नारे अल्लाह अकबर के हो, अगर इन दोनों नारे को लगाकर किसी भी व्यक्ति की हत्या की जाती है तो हम उस प्रकार के नारों का विरोध करते हैं। हमारे लिए किसी भी नारे का जो किसी भी आदमी को गैर कानूनी और गैर संवैधानिक तरीके से मार रहा है, मैं उस नारे का बिल्कुल भी समर्थन नहीं करता।
कुछ लोग कह रहे हैं कि भगवान को बदनाम कर रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि अच्छा काम किया है इन्होंने।
नहीं, जो लोग कह रहे हैं कि अच्छा काम किया है तो उस उन लोगों से पूछना चाहिए कि वो खुद ही भगवान श्री राम को बदनाम कर रहे हैं। भगवान का नाम लेकर अगर वो मॉब लिंचिंग करते हैं या हत्या करते हैं तो भगवान राम भी इस बात को देखकर दुखी होंगे कि उनके नाम पर भारत के अंदर हत्याएं हो रही हैं। जबकि अगर आप ये चाहते हैं कि भगवान भगवान बना रहे हो, पूरे भारत का और कम्युनिटी का बना रहे हो, तो इस प्रकार के जो नारे हैं उन्हें लगा के अगर आप काम करते हो तो इससे ना केवल भगवान को दुख होगा बल्कि उनके मानने वालों को भी दुख होना चाहिए। मुझे इस बारे में नहीं पता कि गाड़ी पलटाई थी या पल, पल, पलट गई थी, परंतु जो भी गैरकानूनी तरीके से जो भी हत्याएं हो रही है या जो भी गैरकानूनी तरीके से प्रपंच हो रहे हैं उनके अंदर मैं किसी भी प्रकार से किसी भी हत्या का समर्थन नहीं करता, चाहे वो विकास दुबे हो चाहे वो अतीक अहमद हो।
लेकिन यहाँ की मीडिया बड़ी खुश हो रही है, कह रही है अच्छा काम कर रही है योगी सरकार।
देखिए, मीडिया चाहिए कहे अप्रैल में अतीक और मई में मुख्तार, तो मीडिया अगर इस प्रकार के लोगों को भड़का कर अगर हत्या करवाती है तो मीडिया के ऊपर भी 120 बी और 302 का मुकदमा जो है तुरंत दर्ज होना चाहिए, क्योंकि भारत की मीडिया का काम यह नहीं कि लोगों की धार्मिक भावनाओं को भड़का कर किसी की भी हत्या करवाई जाए, जबकि ये ये काम जो है कोर्ट का है या पुलिस का है, ये काम जो है कोर्ट और पुलिस करेगा, उसके अलावा कोई नहीं करेगा।
कई लोग ये भी कह रहे हैं कि अतीक को साबरमती से लाते थे प्रयागराज तक, उसको ले जाते थे, दस लाख रुपए खर्च होते थे, सब पैसा बच गए हैं अब।
देखिए, अगर यही क्राइटेरिया है तो जितने भी को, जितने भी कोर्ट है और जितने भी आ, आ, जेल है, आप उनको बंद कर दीजिए, सारे पैसे बच जाएंगे। अगर पुलिस का ही रूल चलाना है, बंदूक का ही शासन चलाना है, तो जिसके पास बंदूक होगी वो न्याय करेगा। तो अगर आपको पैसे ही की ही चिंता है तो सबसे पहले जो ये बाहर लोग पैसे लेके भागे, उन, उनसे पैसे वसूल करिए, उसके बाद ये चिंता करिए कि लाने ले जाने में कितना खर्चा हो रहा है। सवाल ना तो मैं अतीक अहमद की आ, का है, ना ही अशरफ का है, ना ही विकास दुबे का है, परंतु जिस प्रकार कानून की हत्या उत्तर प्रदेश के शासन में हो रही है, अगर यही शासन किसी S C S T O B C का हो, एस सी एस टी और माइनॉरिटीज का होता तो ये पूरे उस उस प्रदेश के अंदर राष्ट्रपति शासन लगा देते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो है कानून व्यवस्था जो है फेल हो चुकी है।
योगी जी कहते थे कि उत्तर प्रदेश से माफिया जा चुके हैं, बदमाश जा चुके हैं, तो ये तीनों बदमाश कहाँ से आए फिर?
देखिए, अभी भी ऐसी लिस्ट है जिस ऐसी बहुत बड़ी लिस्ट है जो जिस लिस्ट के अंदर जो व्यक्ति है वो आज भी सदन के अंदर बैठे हुए हैं। और रही माफियाओं के ख़त्म करने की बात, तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके आपराधिक मुकदमे अभी भी जो है कोर्ट के अंदर चल रहे हैं, उनकी लिस्ट जो है छोटी मोटी नहीं, काफ़ी लंबी है। इस प्रकार के प्रपंच करके, कर्मकांड करके आप इलेक्शन लड़ना चाहते हो तो जनता जो है वो जागरूक है, उसे पता है कि 2024 में किस प्रकार किसको वोट देकर शासन कानून का लाना है और संविधान को बचाना है।